बीबीसी दुनिया में आज देखिए, एक साल में बदली हमेशा के लिए जिंदगी। अफ़गानिस्तान पर तालिबान के नियंत्रण के एक साल बाद भी हक की लड़ाई लड़ती महिलाएँ, नौकरी से कारोबार तक सब कुछ गंवा बैठी कुछ महिलाओं के लिए क्या उम्मीद अब भी है बाकी? स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूँ Sarika Singh. महिलाओं और बच्चों पर भारी पड़ती तालिबान की हुकूमत, क्या और बदतर होंगे हालात? चर्चा करेंगे कवर स्टोरी में, लेकिन पहले हेडलाइंस। महँगाई में थोड़ी राहत, थोक महँगाई दर में आई गिरावट, लेकिन अमूल और मदर डेयरी का दूध हुआ दो रुपए महँगा, कल से लागू होंगी नई कीमतें। बिहार में नीतीश तेजस्वी मंत्रिमंडल का हुआ विस्तार, तेजस्वी यादव के भाई तेज प्रताप यादव समेत 31 मंत्रियों ने ली शपथ, तेज प्रताप यादव को बनाया गया कैबिनेट मंत्री।
जो हम इतनी बड़ी लंबी लड़ाई लड़के चैन से रहना चाहते थे, अब वो डर बढ़ गया।
बिलकिस बानो गैंगरेप के दोषियों की रिहाई पर बोला परिवार, बढ़ गया है डर। दिखाएँगे बिल्किस के पति ने बीबीसी से बातचीत में और क्या कहा। श्रीलंका ने किया चीन के विवादित जहाज को लेकर अपने फैसले का बचाव, कहा बाकी देशों के जहाजों की तरह ही चीन के जहाज को मिली बंदरगाह पर रुकने की इजाजत। भारत और अमेरिका के मुताबिक सैटेलाइट्स, रॉकेट्स और बैलिस्टिक मिसाइल्स की निगरानी कर सकता है पोत।
If we look at the same world with the same principles from, let us say, Delhi or some place in or Karachi, then the world looks slightly different.
और दिखाएँगे भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का पहला टीवी इंटरव्यू। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। पिछले साल अफ़गानिस्तान की सत्ता पर तालिबान के कब्जे के साथ ही कई अफगान जिंदगियाँ हमेशा के लिए बदल गईं, खासतौर से महिलाओं की जिंदगी। पिछले साल जब तालिबान अफ़गानिस्तान की सत्ता को अपने हाथों में ले रहा था, तब बीबीसी की टीम वहां मौजूद थी। इस दौरान उनकी मुलाकात कई तालिबानी लड़ाकों और अफगान लोगों से हुई। अब एक साल बाद बीबीसी ने अफ़गानिस्तान वापस जाकर इन लोगों से मिलकर जानने की कोशिश की कि उनकी जिंदगी कितनी बदल गई। आज कवर स्टोरी में इन्हीं की बात। अफ़गानिस्तान में तालिबान शासन का एक साल पूरा हुआ। तालिबान के लड़ाके और समर्थकों ने सड़क पर जश्न मनाया। इस मौके पर तालिबान ने देश में छुट्टी का ऐलान किया। राजधानी काबुल के मुख्य चौराहे पर तालिबान का झंडा लहराता देखा। लड़ाकों से भरी गाड़ियाँ सड़कों पर गश्त करती दिखी। लाउड स्पीकर से धार्मिक नारे लगाए गए और खबरों के मुताबिक कई जगहों पर तालिबानी लड़ाकों ने दुकानों को भी जबरन बंद कराया।
और आइए आपको बताते हैं कि कैसे पिछले साल अफ़ग़ानिस्तान तालिबान के कब्जे में आया। पहले अमेरिका ने सितंबर 2021 तक अफ़ग़ानिस्तान से अपने सैनिकों की वापसी का ऐलान किया था, पर अनुमान से पहले ही 15 अगस्त 2021 को काबुल तालिबान के कब्जे में चला गया। इसके बाद मची अफरा तफरी की वजह से हजारों लोग देश छोड़ने के लिए काबुल एयरपोर्ट पर जमा होते चले गए। कुछ लोग तो विमानों से लटक कर भी देश छोड़ने की कोशिश करते हुए नजर आए। हालांकि कुछ लोगों ने वहां पर तालिबान के शासन का स्वागत किया। उन्हें उम्मीद थी कि इस बदलाव से सालों से हो रही हिंसा का दौर शायद खत्म हो जाएगा। पर कुछ लोगों की जिंदगी तो वाकई बदल गई, और वो हैं महिलाएं। तालिबान की पिछली हुकूमत में महिलाओं की आज़ादी पर कई तरह की पाबंदियां लगी थीं। तालिबान की सत्ता में वापसी हुई तो उन पर फिर से कई प्रतिबंध लगा दिए गए। महिलाओं के पहनावे को लेकर नियम कायदे बनाए गए। हाई स्कूलों में लड़कियों के जाने पर रोक लगा दी गई। संयुक्त राष्ट्र के आंकड़ों के मुताबिक तालिबान के इस फैसले का असर 11 लाख बच्चों पर पड़ा है। विश्व बैंक के आंकड़ों के मुताबिक तालिबान की सत्ता में आने के बाद से कामकाजी महिलाओं की संख्या में कमी आई है। साल उन्नीस सौ अंठानवे और 2019 के बीच कुल कामगारों में कामकाजी महिलाओं की संख्या 15 फीसदी से बढ़कर 22 फीसदी हो गई थी, लेकिन साल 2021 आते आते देश में कामकाजी महिलाओं की संख्या 15 फीसदी कम हो गई। और तालिबान के शासन का एक साल पूरा होते होते वहां आर्थिक और मानवीय संकट गहरा चुका है। लोग अपने परिवार के लिए दो वक्त की रोटी जुटाने में भी मुश्किलों का सामना कर रहे हैं। लड़कियों और महिलाओं की हालत तो पहले से और ख़राब हो गई है। उनके रोजगार और शिक्षा पर तमाम तरह की पाबंदियां लगा दी गई हैं। और बीबीसी संवाददाता लीज डुसेट पिछले साल तालिबानी शासन की शुरुआत के वक्त काबुल गई थी। एक साल बाद एक बार फिर वो वहां पहुंची हैं। देखिए उनकी एक खास रिपोर्ट।
ये मर्दों की दुनिया है। अफ़गानिस्तान का समाज एक रूढ़िवादी समाज है, लेकिन अब नियम बना रहे हैं कट्टरपंथी तालिबान। जो जगह पहले औरतों के लिए खुली थी, उन्हें वो बंद कर रहे हैं। हम महिलाओं की तीन अलग-अलग पीढ़ियों से मिले, जिनकी जिंदगी बताती है कि अब ये दुनिया उनके लिए कैसी हो गई है। कई महिलाएं डरी हुई हैं, वो अपनी पहचान जाहिर होने नहीं देना चाहती। ये महिला यहाँ के वित्त मंत्रालय में एक अधिकारी हुआ करती थी। पिछले साल तालिबान ने उसे बताया कि उन्हें घर में बैठना होगा और उनकी नौकरी एक पुरुष को दे दी जाएगी।
I worked for more than 17 years in the finance ministry.
मैंने वित्त मंत्रालय में सत्रह सालों तक काम किया।
It was difficult with children and work, but I went to university and got my master's degree.
परिवार और काम में तालमेल बिठाना मुश्किल था। फिर भी मैं यूनिवर्सिटी गई और मास्टर्स की डिग्री हासिल की।
We spent so much time to get here.
मैंने इतना वक्त लगाया, लेकिन सब कुछ ज़ीरो हो गया, सब खत्म हो गया।
Now we are back to zero. Everything is finished.
अब 60 महिला सरकारी कर्मचारियों ने एक ग्रुप बनाया है। वो अपने मैसेजिंग ग्रुप में बातें शेयर करती हैं।
हमने अपनी मेहनत से नौकरी हासिल की। अगर हम हालात के आगे हार मान लें तो ये अपने आप को धोखा देने जैसा होगा।
हमारा गुनाह क्या है? वो मेरी नौकरी मेरे भाई को देना चाहते हैं।
अगर हम ये कबूल कर लेते हैं तो हम खुद को समाज से बाहर मान रहे हैं। हार मत मानो, हम सबको एक हो जाना चाहिए।
ऐसा नहीं है कि महिलाएँ सड़कों से, स्वास्थ्य सेवाओं से या शिक्षा विभाग से पूरी तरीके से गायब हो गई हैं। कई जगह सिर्फ महिलाओं के लिए ही जगह है। पश्चिमी अफ़ग़ानिस्तान के हेरात शहर में ये मार्केट अभी अभी खुली है। ये पहला दिन है। महिलाएँ नर्वस है। दुकान अब भी खाली है।
This is it?
Yes, this shop is today is closed.
It's your shop? Yes. When did, oh, wow. Oh, look at your sewing machines.
18 साल की सोहेला बेहद खुश हैं। वो अपनी बड़ी बहन के साथ ये दुकान फिर से खोल रही हैं। हालाँकि उन्हें स्कूल में होना चाहिए था। सोहेला अपनी क्लास में टॉप किया करती थी, लेकिन तालिबान ने लड़कियों के ज़्यादातर स्कूल बंद करवा दिए हैं।
मैं बहुत दुखी हूँ। अगर मैं स्कूल पूरा कर लेती तो कॉलेज जाना शुरू करती, लेकिन मेरा स्कूल पूरा ही नहीं हो पाया तो मैं कॉलेज कैसे जाऊँगी?
आपके लिए कितना मुश्किल वक्त था, ना दुकान ना स्कूल।
How hard was it?
ये सिर्फ मेरी हालत नहीं है, ये अफ़गानिस्तान में हर लड़की की कहानी है। ये बहुत ख़राब स्थिति है कि मुझे स्कूल छोड़ना पड़ा।
That he in home and did in school. Sorry?
It's okay.
Sorry.
हालात यहाँ भी चुनौतीपूर्ण हैं। देश के सेंट्रल पार्ट में भी वही स्थिति है। ये अफ़गानिस्तान के सबसे गरीब प्रांतों में से एक है। तालिबान के कब्जे के बाद ये और गरीब हो गया। सरकार की तरफ से भी कोई मदद नहीं मिल रही है।
امروز هسته شدی؟
परेशान लोगों के लिए बेहद कठिन रास्ते हैं यहाँ। इस महिला को तकरीबन एक लाख रुपए में अपनी बेटी को शादी के लिए बेचना पड़ा। उनकी बेटी सिर्फ छह साल की है और उसका होने वाला पति भी इतने का ही है।
خورده لالا مجبور شدم بدادم بسته گشنگی دادم.
वो बहुत छोटी है, लेकिन मुझे ये कदम उठाना पड़ा क्योंकि हमारे पास खाने को कुछ नहीं है। मैंने ये किया ताकि मेरे दूसरे बच्चे भूख से ना मरे। बहुत कठिन फैसला था, लेकिन कम से कम अब वो अपने ससुराल में खा पी तो सकेगी।
बाल विवाह यहाँ गैर कानूनी है, लेकिन फिर भी यहाँ ये आम है। लेकिन इतने छोटे बच्चों की शादियाँ नहीं होती। हमने इस महिला, उसकी बेटी और बेटे की पहचान छिपा ली है।
उसके ससुराल वालों ने कहा कि वो मेरी बेटी की देखभाल वैसे ही करेंगे जैसे कि वो उनकी बेटी हो। वो बहुत छोटी है। उन्होंने मुझसे कहा कि मैं बेफिक्र रहूँ।
माँ चाहती है कि उनके बच्चे खुश रहें, रोए नहीं।
دختری شیاری دخترم.
अफ़गानिस्तान में एक नई पीढ़ी आ रही है। तालिबान कहता है कि इस्लाम के दायरे में रहकर लड़कों और लड़कियों दोनों के अधिकार सुरक्षित रहेंगे, लेकिन एक साल हो चुका है। लेकिन डर ये है कि लड़कियां जिन्होंने आगे बढ़ना सीख लिया था, कहीं इस रेस में पीछे न छूट जाएं।
और एक ब्रेक के बाद दिखाएंगे बिलकिस बानो के पति याकूब रसूल से खास बातचीत और किडनी के मरीजों के लिए आई अच्छी खबर। ये सब जानेंगे एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं Sarika Singh. गुजरात के बिलकिस बानो गैंगरेप केस में उम्र कैद की सजा पाने वाले सभी 11 दोषियों को रिहा कर दिया गया है। इन्हें ये रिहाई कल 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस के दिन दी गई। सभी दोषियों को गुजरात सरकार की माफी योजना के तहत रिहाई दी गई। साल 2002 के गुजरात दंगों के दौरान गोधरा के पास एक गांव में भीड़ ने बिल्किस के परिवार पर हमला किया। इस दौरान 5 महीने की गर्भवती बिलकिस बानो के साथ गैंगरेप किया गया। उनकी 3 साल की बेटी उनकी मां समेत कुछ कुल 14 लोगों की हत्या कर दी गई। पूरे मामले पर बिल्किस के पति याकूब से बात की बीबीसी संवाददाता रॉक्सी गागडेकर छारा ने।
ये डिसीजन जो आया उसका सबसे पहला रिएक्शन तो हमारा वो था कि जो हमको डर कम हुई थी, जो हम इतनी बड़ी लंबी लड़ाई लड़ के चैन से रहना चाहते थे, अब वो डर बढ़ गया है।
हम्म,
दूसरी चीज़ कि जो स्टेट गवर्नमेंट ने इनको छोड़ दिया है, इसमें हमको कोई लीगल, कोई हमारी सूचना, हमारे साथ कोई बात नहीं, कोई चीज़ नहीं, हमारे को कोई सुरक्षा नहीं, कुछ भी नहीं, हमको कुछ पता ही नहीं है। अब कल मीडिया को के माध्यम से पता चला अचानक, तो हम खुद चौंक गए कि क्या हुआ।
हम्म।
दूसरी चीज़ कि हम हमारा परिवार खो चुके हैं, परिवार खोया है, हम रोज़ परिवार को याद करते हैं। इसमें तीन साल की बेटी खोई है, उसके लिए हम रोज़ दुआएं करते हैं। अब हम ये, ये सोच रहे थे कि हम चैन सुकून से रह पाएंगे, ऐसी हम कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब थोड़ा डर बढ़ गया है।
अभी डर बढ़, हो गया है। तो ये आपको जब डिसीजन जब ये आया, जब आप लोगों को मालूम पड़ा, मीडिया के माध्यम से मालूम पड़ा, तो बिल्किस जी का सबसे पहला रिएक्शन क्या था, क्या बोला था उन्होंने?
अभी उन्होंने बोला कि भाई ये सब चीज़ें कैसे हो गई।
हम्म।
उसके बाद उसका थोड़ा अपसेट माइंड भी अपसेट हो गया। फिर हमने देखा, मैंने कहा अब जो भी हुआ है अब अपने देखते हैं क्या होता है।
क्या करेंगे अभी आगे, क्या करेंगे इसको लेकर?
आगे अभी हम आपको ज़्यादा कुछ बता नहीं पाएंगे, लेकिन जो लीगली जब तक हम पूरा उनको कुछ देखेंगे नहीं क्या है, तब तक हम कुछ बता नहीं पाएंगे।
हम्म। किसी आपके एडवोकेट से या किसी से बात हुई आप?
अब एडवोकेट से भी बात हुई, लेकिन जब तक अब हमने तो उनका पेपर्स वगैरह कुछ भी हम अभी कुछ किया नहीं, हमको कुछ मालूम ही नहीं है।
बिल्कुल कोई
हमारे पास कुछ स्टेटमेंट गवर्नमेंट का कोई नोटिस ही नहीं है कि हम ये चीज़ करने वाले हैं।
हम्म, हम्म।
अभी थोड़े दिनों पहले एक बात हुई थी कि आप लोगों को कॉम्पनसेशन बिल्किस जी को देने की बात हुई थी, कॉम्पनसेशन की बात हुई थी, एक जॉब देने की बात हुई थी और घर देने की बात हुई थी, तो क्या वो सरकार ने आपको दे दिया है?
नहीं, कंपटीशन तो सरकार ने दे दिया है, लेकिन इनमें जो मकान की बात थी, घर देने की बात थी, वो अभी नहीं किया है सरकार ने।
हम्म।
जो जॉब देने की बात थी वो अभी क्लियर नहीं हुआ है।
हम्म।
और गैंगरेप दोषियों के वकील रहे गोपाल सी सोलंकी ने गुजरात सरकार के फैसले को सही ठहराया है। सुनिए बीबीसी के साथ बातचीत में उन्होंने क्या कहा।
सर आपका।
मेरे ख्याल से ये रेमिशन जो दिया गया है उसमें कोई इलीगलिटी नहीं है, एक।
जी सर। जी सर।
और रेमिशन देने का पीछे भी आप उसका उद्देश्य देखोगे तो क्रिमिनल को कैसे सुधारा जाए और उसमें सुधारा लाया जाए, वो एम पहले रहता है।
हम्म हम्म। हम्म।
और उसके मुताबिक इफ़ जो क्रिमिनल होता है उसको ज़्यादा जेल में रखने से बहुत से दूसरे क्रिमिनलों के साथ आ जाने से एक क्राइम बढ़ता है।
हम्म।
कोई समझता है कि क्राइम नहीं बढ़ता है, ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म।
तो ये रिफॉर्मेटिव व्यूज से इनको छोड़ा गया है, उसमें कोई गलत नहीं है।
हम्म।
और एक अच्छी खबर किडनी के मरीजों के लिए, ब्रिटेन की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने डोनर किडनी के ब्लड ग्रुप को बदल दिया है। ये शोध उन तमाम लोगों के लिए एक नई उम्मीद है जो ट्रांसप्लांट का इंतजार कर रहे हैं। दरअसल जिस अंग को डोनेट करना है उसका और मरीज का ब्लड ग्रुप एक होना चाहिए। शोधकर्ताओं का मानना है कि डोनेट किए जाने वाले अंग का ब्लड ग्रुप टाइप ओ करने से काफ़ी मदद मिलेगी और इससे अंगों की कमी से निपटने में भी मदद होगी। और यूके में रहने वाली बांग्लादेशी मूल की आयशा पिछले एक साल से अपने किडनी ट्रांसप्लांट का इंतजार कर रही हैं और वो इस खबर से काफ़ी खुश हैं।
जब भी ऐसा होगा तब ये गेम चेंजर साबित होगा। ये उन तमाम लोगों को एक नई ज़िंदगी देगा जो सालों से ट्रांसप्लांट का इंतज़ार कर रहे हैं। जब अंगदान के कानून में बदलाव किए गए तब बहुत से लोगों ने अपनी पसंद, धार्मिक विश्वास, शिक्षा और जागरूकता की कमी के कारण अंगदान करने से दूरी बना ली। मुझे लगता है कि ऐसा शोध मेरे जैसे बहुत से लोगों के लिए उम्मीद की किरण है।
और एक ब्रेक के बाद दिखाएंगे
I know very little about television, except what I've heard about it.
बीबीसी के ख़जाने से भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का पहला टीवी इंटरव्यू। ये देखेंगे एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं Sarika Singh. साल उन्नीस सौ सैंतालीस का 15 अगस्त ये वो दिन था जब भारत आज़ाद हुआ था। उस आज़ाद भारत के पहले प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। आज बीबीसी के ख़जाने से आपको दिखाते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू के उस पहले टीवी इंटरव्यू के कुछ खास अंश जो उन्होंने बीबीसी को साल उन्नीस सौ तिरपन में लंदन में दिया था।
I'm particularly grateful as I believe this is your very first appearance on television.
Yes, this is the first time I am facing this ordeal. In fact, I know very little about television, except what I've heard about it.
Mr. Nehru, um, we all understand very well indeed uh, why India decided to be a republic uh, within the Commonwealth. Uh, what I think is, is a remarkable thing is why there is so little resentment in India uh, towards the British in view of our past history.
Well, partly we don't, uh, I suppose, hate for long or intensively. But chiefly, I think, because the background that Mr. Gandhi gave us during all these past decades. Mm.
Do you feel that uh, they have been years that of uh, satisfactory achievement, or have you disappointments, Prime Minister?
Well, generally speaking, I would say that politically we had advanced uh, the unity of the country. We've put an end to all the old princely states. We've had these general elections, which were remarkable uh, on a tremendous scale. And uh, we've built up a good democratic uh, structure. What troubles us chiefly is the economic side. I believe we have made progress. I should like the progress to be much faster.
I would like to thank you very much indeed and to welcome you uh, to England at any time you come and any time you wish to address us again on television. Thank you.
Thank you. I haven't found this last half hour quite so bad as I expected it to be. In fact, it has uh, passed rather rapidly. I was surprised that, that uh, uh, it was over. <laughs> Perhaps because your questions were interesting and I got involved in them. Anyhow, it has been a pleasant time and I thank you for it. And I wish those who may listen to this later on.
और कार्यक्रम कैसा लगा ये बताने के लिए आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं एट बीबीसी Sarika पर। बीबीसी दुनिया में फिलहाल इतना है।